हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी को chukandar ka juice बनाना बताऊंगी। इसको पीने से हमारे शरीर में बहुत सारी बीमारियां खत्म होती है, खून को बढ़ाने में भी मदद करता है और गंदे खून को साफ करने में भी ये बहुत ज़्यादा मदद करता है। हमारी त्वचा को भी चमकदार बनाता है, बीपी को भी कंट्रोल में रखता है, ब्लड की कमी को भी पूरा करता है, वजन कम करने में भी बहुत ही ज़्यादा मदद करता है, बालों की ग्रोथ के लिए भी बहुत ही मददगार है। तो फ्रेंड, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना भी आप ना भूलें। chukandar ka juice बनाने के लिए हमने यहाँ चार चुकंदर ले लिए। इनको जो है हम पीलर से यहाँ पील कर लेंगे। चुकंदर के जो है हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं। एक तो ये लीवर में फैट जमा होने से रोकता है, कोलेस्ट्रॉल को भी जो है कम करता है, वजन घटाने में भी बहुत मदद करता है, कैंसर से भी जो हमें बचाता है, इम्यून सिस्टम को भी जो हमारे को बढ़ाता है, ये याददाश्त बढ़ाने में भी बहुत मदद करता है, ये हमारी ब्रेन को हेल्थी भी रखता है, ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल भी बहुत ज़्यादा करता है। तो सभी को हम यहाँ छील लेंगे और है ना इसको पूरी सर्दी में हम पीते हैं ना जूस को, तो बहुत ही ज़्यादा एक तो ये खून भी बढ़ाता है और जो भी हमारे शरीर में गंदा खून होता है ना उसे भी ये साफ करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो आप जूस ज़रूर बना के इसका पिए। हमने यहाँ दो गाजर ले लिए, इनको भी जो हम छील लेंगे। इनके जो दोनों साइड के ये पोर्शन है इनको हमें काट देना है। गाजर भी हमारे शरीर में बहुत प्रकार से फायदेमंद होती है। एक तो ये आंखों की रोशनी को बढ़ाती है, दिल को भी ये स्वस्थ रखती है और खून की कमी को भी जो है पूरा करती है। तो गाजर को भी हमें ऐसे ही छील लेंगे, छोटे-छोटे इसके भी टुकड़े कर लेने हमें। तो जूस बनाने के लिए हमने यहाँ दो आंवले ले लिए। आंवला जो है विटामिन सी से भरपूर होता है, इसको भी हम काट लेंगे। इसकी जो कली है हमें अलग-अलग निकाल लेनी है यहाँ पर। अगर आपका पेट खराब रहता है ना तो आंवले का सेवन आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित हो सकता है। आंवला जो है हमारी स्किन को डिटॉक्सीफाई करता है और बालों को चमकदार और मजबूत बनाने में भी काम करता है। हमने एक छोटी सी लौकी ले ली है, ये हमारे वजन को भी जो है कम करती है। तो लौकी को भी सेम हमें छील के काट के छोटे-छोटे पीस कर लेने हैं इसके। और डायबिटीज़ के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है और नेचुरल ग्लो भी इससे मिलता है हमारी स्किन के लिए। कोलेस्ट्रॉल को भी जो है कम करती है। हमने एक बड़े साइज़ का टमाटर ले लिया है। टमाटर जो है हमारी स्किन के लिए फ़ायदेमंद है, शुगर लेवल को भी ये कम करने में मदद करता है, वजन घटाने के लिए भी फ़ायदेमंद है, इम्यूनिटी को भी बढ़ाने में मदद करता है। हमने यहाँ पालक ले लिया है। सर्दियों में बहुत ही अच्छा पालक आ रहा है, तो पालक के जो हम यहाँ पत्ते पत्ते तोड़ लेंगे। पालक जो है हमारी त्वचा को सन डैमेज से भी बचाता है और साथ के साथ ये आंखों की रोशनी के लिए भी जो है बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो हमने मिक्सी का बड़ा वाला जो है जार ले लिया है। अब जो इसमें हम पालक ऐड कर देंगे, कुछ इसमें हम हरा धनिया की पत्तियां ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमने जो चुकंदर काट के रखा है ना उसे भी जो इसी में ऐड कर देना है हमें। टमाटर और लौकी को भी इसी में ऐड कर देंगे हम यहाँ।
गाजर और जो हमने ये काट के रखे ना आंवले, इसको भी जो इसी में ऐड कर देना है हमें यहाँ। हमने यहाँ पर अदरक ले लिया है एक डेढ़ इंच के लगभग। अदरक जो है हमारे गले को साफ करता है और जो सर्दी खांसी जुकाम हो जाते हैं ना उससे भी ये बचाता है। इसमें गर्माहट होती है ना इसीलिए, तो इसे भी इसी में ऐड कर देंगे हम। हमने यहाँ शक्कर ले ली है थ्री टेबल स्पून, उसे भी जो है इसी में ऐड कर देंगे। शक्कर से क्या है टेस्ट अच्छा हो जाएगा हमारे जूस का, इसीलिए ऐड कर रहे हैं इसमें हम। बट जो शुगर वाले हों वो शक्कर ऐड ना करें यहाँ। और हमने वन टीस्पून चाट मसाला ले लिया है, उसे भी जो इसी में ऐड कर देना है हमें। हमने यहाँ एक गिलास पानी ले लिया है, इसे जो है इसी में ऐड कर देना है हमें पानी को। अब जो इसको हम पीस लेंगे। तो हमने हमारी सभी चीज़ें पीस ली, मतलब हमारा जूस बनकर यहाँ तैयार हो गया है, देख रहे हो। तो बस छान लेते हैं बिना देरी करे। हमने यहाँ एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है और हम ये स्टील की छलनी ले लेंगे। तो बस जूस को इस पे डाल देते हैं हम, जैसे कि हमारा जूस जो है अच्छे से छन जाएगा। अब जो है किसी भी चम्मच वगैरह की मदद से आप इसको इस तरीके से चलाते जाना, जिससे क्या होगा जूस जूस जो है छन जाएगा। और ये जो है हमारे चुकंदर वगैरह है ना, इसके जो आप पराठे भी बना सकते हो, यहाँ आटे में लगा के पराठे बन जाते हैं, बहुत ही टेस्टी। इसको जो है हम हल्के हाथों से प्रेस करते जाएंगे इस तरीके से, जिससे क्या होगा जूस जो है आसानी से निकल जाएगा। तो हमारा यहाँ सारा जूस जो है निकल कर तैयार हो गया, क्योंकि अब जो इसे हम प्रेस कर रहे हैं तो इसमें कुछ भी नहीं निकल रहा है। इसका मतलब हमने सारा जूस जो है हमारा निकाल लिया है। घर का एकदम फ्रेश जूस यहाँ बनकर तैयार हो गया है। घर पर बनाओ तो शुद्ध रहती है सारी चीज़ें, तो आप इसी तरीके से जूस बनाना बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। सबसे बड़ी बात यह हमारे शरीर में फ़ायदेमंद जो है बहुत ही ज़्यादा है सर्दियों में, तो आप इसे ज़रूर बना के पी लिया करो। सात दिन में दो बार तो कम से कम हमें पीना चाहिए ये जूस। तो हमारा यहाँ जूस बनकर तैयार हो गया है एकदम। तो इसमें जो है अब हम यहाँ काला नमक ऐड कर देंगे, वन टीस्पून के लगभग हमें जो है नमक यहाँ ऐड करना है और इसको जो है मिक्स कर देंगे। तो जूस बिल्कुल पीने के लिए तैयार हो चुका है। हमने जूस को जो है दो ग्लास में यहाँ ट्रांसफ़र कर दिया है और एक नींबू जो है हमने यहाँ ले लिया है। नींबू का रस जूस में डालेंगे तो जूस जो है हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा। नींबू जो है कई प्रकार से हमारे शरीर में फ़ायदेमंद भी होता है। तो हम यहाँ आधे नींबू का रस जो है दो ग्लास में ऐड करेंगे, थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा नहीं करना है हमें। तो बस जूस हमारा तैयार हो गया फ्रेंड। तो मैंने यहाँ जूस को जो है ग्लास में ट्रांसफ़र कर दिया और थोड़ा सा इसमें जो है नींबू काट काट के लगा दिया गार्निशिंग के लिए। रेस्टोरेंट पे हम जाते पीने के लिए तो सेम ऐसे ही मिलता है ना, कितना टेस्टी लगता है। हम घर पे भी जो है आसानी से बना सकते हैं। दो स्ट्रॉ भी थी मेरे पास तो उसे भी इसी में लगा देते, तो बिल्कुल ऐसा लगेगा रेस्टोरेंट में ही पी रहे हैं क्या घर में भी हम जूस। तो यदि आपको ये जूस की रेसिपी, तो क्या ये मैं इस तरीके से जूस बनाती थी तो मैंने सोचा आपके साथ भी मैं शेयर कर दूं। यदि आपको मेरा ये जूस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर अपन फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। जब तक के लिए bye bye and take care.